अगर आपकी investment HDFC bank, Kotak Mahindra bank, Bajaj finance जैसे जाइंट बैंकिंग एंड एनबीएफसी के अंदर होल्डिंग है, आपकी investment है। इसके अलावा देखो दो पॉइंट्स मैं यहाँ पे बात करूँगा। एक पॉइंट तो सारे giant stocks, large cap stocks के ऊपर लागू होता है, चाहे किसी भी कैटेगरी से हो। और दूसरा पॉइंट, मतलब ये दोनों पॉइंट लागू होते हैं सारे ही बिग एनबीएफसीज एंड जो बैंक्स हैं उनके ऊपर, खासकर HDFC, Kotak, Axis, इन सब बैंक्स के ऊपर। हमने देखा है कि पिछले दो तीन सालों में, दो साल अगर एवरेजली भी अगर मान ले जहां पे मार्केट बहुत बढ़िया कर रहा है, लेकिन ये जो जाइंट बैंक्स हैं ये बिल्कुल भी रिटर्न्स नहीं दे पा रही, ऑलमोस्ट फ्लैट ही है, चाहे कोटक की बात करें या एचडीएफसी की बात करें, बजाज फाइनेंस की बात करें, सब फ्लैट है। दो रीजन इसके बात करते हैं। इसके अलावा कई और छोटे-छोटे रीजन थे बीच में, लेकिन जो मेन दो रीजन अभी खत्म होने वाले हैं कमिंग फॉरवर्ड टाइम मंथ्स में, उसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो बात होता है, बात आती है एफ I Is की, फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है। अभी फॉरेन इन्वेस्टर्स की जो होल्डिंग है इंडियन मार्केट के अंदर में, वो 12 इयर्स के लो पे है। पिछले 12 सालों में सबसे कम निवेश बाहरी निवेशक, जो भारत के बाहर के निवेशक हैं, उनका इंडियन मार्केट। मतलब इससे जब हम आगे की तरफ देखते हैं तो अभी ही बहुत लो, बहुत ज्यादा सेलिंग जितना वो कर सकते थे, बहुत ज्यादा सेलिंग अभी ही कर सक, कर चुके हैं। तो लगातार जिंदगी भर बस हमेशा एंड ऑफ टाइम तक सेलिंग ही तो नहीं करते रहेंगे, एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद वो वापस आएंगे मार्केट के अंदर। और जो बाहरी निवेशक है, ऐसा देखा जाता है, जैसे आप उठा के देखोगे अगर स्टॉक होल्डिंग मतलब शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे, तो ये जो बजाज फाइनेंस, एचडीएफसी जैसे स्टॉक्स है, इनके अंदर जो एफ I Is की होल्डिंग है वो बहुत ज्यादा होती है। मतलब जो बड़े निवेशक हैं बाहरी, वो बड़े स्टॉक्स, जायंट स्टॉक्स के अंदर ही investment करना पसंद करते हैं, चाहे टीसीएस हो, इन्फोसिस हो, हर कैटेगरी के। सिर्फ बैंकिंग की बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ बैंकिंग पे तो दूसरा जो पॉइंट बताऊंगा वो लागू होगा, लेकिन जो ये जो एफ I Is वाली जो पॉइंट है कि ये 12 सालों के सबसे निचले स्तर पे है, और ऐसा नहीं है कि अब बेच दिया तो बेच दिया, वापस दोबारा खरीदने नहीं आएंगे इंडियन मार्केट में, ऐसा नहीं होगा। ओवर वैल्यूड लग रहा है, वो बेच रहे हैं, इंडियन इन्वेस्टर सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन एक लेवल तक ही सपोर्ट कर पाएंगे जायंट स्टॉक्स को। स्मॉल कैप मिड कैप को तो सपोर्ट कर लेते हैं, लेकिन जायंट स्टॉक को एक लेवल तक सपोर्ट कर रहे हैं कि कम से कम गिर नहीं रही है। नहीं तो जिस हिसाब की सेलिंग फॉरेन इन्वेस्टर्स ने की है जायंट स्टॉक्स में, बड़े स्टॉक्स में, अगर सपोर्ट नहीं होता इंडियन इन्वेस्टर्स का तो काफी गिरते वो स्टॉक्स। लेकिन अभी भी लगभग दो दो तीन तीन साल में जीरो रिटर्न है, निगेटिव में नहीं है। इसका रीजन यही है। तो क्योंकि 12 इयर्स लो पे है, बहुत सेलिंग हो चुकी है, तो बहुत ज्यादा उम्मीद है कि अगले कुछ समय में वो वापस आ सकते हैं इंडियन मार्केट में। और वापस आएंगे तो उनकी सबसे पहली प्रायोरिटी, सबसे पहला जो चॉइस होगा फॉरेन इन्वेस्टर्स का, वो लार्ज कैप जायंट स्टॉक्स ही होंगे।
प्रेफर करेंगे वो कि निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी हंड्रेड यहीं तक रहे। मतलब ऐसा नहीं कि मिड स्मॉल में नहीं रहता, लेकिन ज्यादातर पैसा जो इन्वेस्ट होता है, क्योंकि लार्ज कैप्स का मार्केट कैप भी बहुत बड़ा होता है तो ज्यादा पैसा भी परसेंटेज में बहुत कम दिखता है, लेकिन ज्यादा पैसा लार्ज कैप में जाता है। पहले नंबर पे तो ये पॉइंट हो जाता है कि ओवरऑल मार्केट को भी सपोर्ट करेगा ये, और खासकर कुछ ये जो टाइप के स्टॉक्स हैं वो अगर आपके होल्डिंग में है तो उसको भी सपोर्ट करेगा। दूसरा पॉइंट, बहुत ज्यादा उम्मीद है कि सितंबर में यूएस में रेट कट होगा, और यूएस में रेट कट होगा तो इंडिया में भी रेट कट हो जाएगा। और रेट कट होने से फायदा क्या है, थोड़ा सा एकदम आसान भाषा में समझा देता हूं कि जो बैंक्स है वो कर्ज लेती है किससे, थोड़ा बहुत तो हम लोगों से भी लेती है, रिटेल नॉर्मल लोगों का सेविंग्स अकाउंट का पैसा, करंट अकाउंट का पैसा पड़ा रहता है, बट बहुत ज्यादा जो पैसा होता है उनका वो आरबीआई से लोन लेते हैं, रिजर्व बैंक से लोन लेते हैं बैंक्स। और रिजर्व बैंक से जो बैंक लोन लेते हैं तो उस पर इंटरेस्ट रिजर्व बैंक को देना होता है इन बैंक्स को। इसी को ये जो इंटरेस्ट रेट होता है इसको रेपो रेट कहते हैं। और ये रेपो रेट अभी बहुत ज्यादा हाई है, लगभग साढ़े छह परसेंट के पास है। एवरेजली ये कट कट के आगे एक साल, डेढ़ साल, दो साल में ये फिर से चार परसेंट के आसपास आके रुकेगी। और बहुत ज्यादा उम्मीद है कि पॉइंट टू फाइव परसेंट तक का रेट कट सितंबर में जैसे ही यूएस फेड की तरफ से आएगा वैसे ही इंडिया की तरफ से भी, आरबीआई की तरफ से भी आ जाए। जब तक यूएस फेड की तरफ से नहीं आता तब तक इंडिया इसलिए नहीं कर सकता कि अगर वहां रेट कट नहीं होगा यहां रेट कर दिया जाएगा तो जो रुपी है वो और ज्यादा कमजोर हो जाएगा डॉलर के अगेंस्ट में। तो इसलिए आरबीआई यहाँ पे रुकी हुई। जैसे वहां पे रेट कट आएगा यहाँ पे भी रेट कट आ जाएगा। रेट कट होने का मतलब क्या है, जैसे मान लो अब 150 लाख, 2 लाख, 1 करोड़ पे उतना फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब हजारों करोड़ों के लोन की बात होती है उसमें पॉइंट टू फाइव परसेंट का भी अगर रेट कट आ जाता है तो बैंक्स ने जो आरबीआई से पैसा लिया है कितना ज्यादा उसको उनको इंटरेस्ट कम देना पड़ेगा, तो बैंक्स का प्रॉफिट इंप्रूव होगा, रैली आएगी। और जो दूसरे भी बिजनेसेस हैं जिन्होंने बहुत लोन लेके रखा हुआ है उनको भी कम इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो वहां पे भी उनका भी प्रॉफिट अच्छा हो जाएगा। तो खासकर ये दोनों जो पॉइंट्स है बाकी मार्केट के सेगमेंट को तो हेल्प करेंगे ही करेंगे, लेकिन HDFC, Kotak, Bajaj finance जैसे जो बैंकिंग और एनबीएफसी वाले जायंट स्टॉक्स हैं उनको बहुत ज्यादा, इवन मिड सेगमेंट के भी जो एनबीएफसी वाले जो स्टॉक्स हैं उनको भी बहुत ज्यादा इसका फायदा मिलेगा। दो पॉइंट्स हैं, दोनों पॉइंट्स ये सितंबर अक्टूबर से मुझे लगता है कि जो ये एनबीएफसी एंड बैंक वाले स्टॉक है इनके अंदर जो ठंडे पड़े हुए दो तीन सालों से, जैसे ही रेट कट अनाउंस होगा उधर से ऊपर की तरफ जाने लगेंगे।
तो अगर आप परेशान हैं कि पिछले दो साल से बिल्कुल रिटर्न नहीं बन रहा या फिर इन्वेस्ट करने की सोच रहे थे इस टाइप के स्टॉक्स में, तो आपको थोड़ी सी डिटेल में इसकी एनालिसिस करके मुझे लगता है ये बहुत बढ़िया टाइम हो सकता है इन स्टॉक्स को पकड़ने का। बाकी कोई investment एडवाइस नहीं है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेके ही investment करें। कोई स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है, कोई फंड रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल पर्पस के लिए वीडियो बनाया गया है। खुद से एनालिसिस जरूर कर ले investment करने से पहले।